कर्म संस्कृत शब्द कर्मन से लिया गया है, जिसका अर्थ है कार्य। paramahansa yogananda के अनुसार कर्म कारण और प्रभाव पर आधारित क्रिया या लौकिक न्याय का नियम है। आपके हर अच्छे या बुरे कर्म का आपके जीवन पर एक विशेष प्रभाव पड़ता है। योगानंद ने यह भी कहा कि कार्य करने से पहले आपको स्वतंत्रता है, लेकिन कार्य करने के बाद उस कार्य का प्रभाव आपके साथ चलेगा, चाहे आप इसे चाहते हैं या नहीं। यही कर्म का नियम है। paramahansa yogananda के अनुसार आप अकेले ही अपने लिए जिम्मेदार हैं। आप दुनिया में काम करते हैं जहां आपके कर्म आपकी खुद की पिछली गतिविधियों ने आपको रखा है। जब तक हम अपने बुरे कर्मों को समाप्त नहीं करते, तब तक हमें अपने बुरे कर्मों का फल भोगना ही पड़ता है। ज्यादातर लोग कहते हैं, मेरे साथ हमेशा बुरा ही क्यों होता है, मैं हमेशा लोगों का भला करता हूं। अब देखते हैं कि paramahansa yogananda का इस पर क्या कहना है। उनके अनुसार यदि आप अच्छे कर्म करने के बाद भी अपने साथ हमेशा बुरी चीजें होते हुए अनुभव कर रहे हैं, तो आपने अपने पिछले जन्म में बुरे काम या बुरे कर्म किए होंगे, जो आपके अवचेतन में लाखों जीवन काल से स्टोर हैं। हमारे कर्म हमारे जीवन के अवचेतन क्षेत्र में जमा होते हैं। जब तक आप उन्हें खत्म नहीं कर देते, तब तक वे आपसे चिपके रहेंगे। अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि भगवान हमारे साथ अन्याय क्यों करते हैं। इस पॉइंट पर आने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके लिए paramahansa yogananda ने कुछ सुंदर लाइंस कही हैं। वे लाइंस इस प्रकार से हैं: इस दुनिया में कोई अन्याय नहीं है। लोग अपने जीवन में आने वाले सभी दुखों और परेशानियों के लिए भगवान को दोष देते हैं। यदि आप किसी समस्या से पीड़ित हैं तो ईश्वर या किसी अन्य को दोष न दें। आपने अतीत में समस्या का कारण बनाया था और अब आपको इसे जड़ से उखाड़ने के लिए और अधिक दृढ़ निश्चय करना होगा। Diseases, failure, success, inequality, equality, early death, long life, ये सब हमारे द्वारा पिछले जन्मों में बोए गए कर्मों के बीजों के परिणाम हैं। आपकी असफलता या बीमारी पिछले जन्मों के नासमझ कार्यों से शुरू हुई, तो इसलिए आप अपने भाग्य के निर्माता स्वयं हैं। तो paramahansa yogananda ने कर्म के बारे में यही कहा है। If you liked this video, like, share and subscribe and give your review in comment section.